हेलो दोस्तों, मैं विकास, स्वागत है हमारे YouTube channel study together with Vikas में। फ्रेंड, जैसा कि आपने देखा कि हमने पिछली क्लास में अपना एक नया टॉपिक स्टार्ट किया था, Fraction. ओके, पिछली क्लास में हमने कुछ उसके बेसिक कंसेप्ट आपके सामने डिस्कस किए थे और आज हम उस सेशन को कंटिन्यू करेंगे कि हमारे एग्जाम्स में मोस्टली किस टाइप के क्वेश्चंस हमसे पूछे जाते हैं। देखिए, पिछली क्लास में हमने किस टाइप के क्वेश्चंस किए थे। सपोज आपको एग्जाम में पूछा कि three plus five by seven, इस तरीके के क्वेश्चंस कि आपको इन नंबर्स को कैसे ऐड करना है। तो सिंपली हम क्या करते हैं, इसमें इस थ्री को उठाकर यहाँ पर रख देते हैं, मतलब three whole five by seven. Okay, इस तरीके के क्वेश्चंस हमने आपके सामने डिस्कस किए थे। अब आज हम इस सेशन को कंटिन्यू करेंगे। ओके, अब देखिए, एग्जाम में हमसे अगर क्वेश्चंस आते हैं इस टाइप के, तो हमें इन्हें विदाउट पेन कम से कम टाइम में कैसे सॉल्व करना है। अब देखिए, सपोज आपको यहाँ पर ये दे रखे हैं fractions seven by eight, nine by ten, thirteen by fourteen और थ्री बाई फोर। अब ध्यान से देखिए, इन फ्रैक्शंस में आपको एक चीज बहुत कॉमन दिख रही होगी, वो क्या है कॉमन? देखिए, सेवन बाई एट, इनमें डिफरेंस कितना है वन, नाइन बाई टेन इनमें भी वन, थर्टीन बाई फोर्टीन में भी वन और थ्री बाई फोर में भी वन। मतलब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में डिफरेंस कितना है, सिर्फ वन। अगर हमारे जितने भी फ्रैक्शंस दे रखे हो और सारे फ्रैक्शंस में अगर डिफरेंस सेम है वन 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 वन, तो सिंपली आपको क्या करना है कि जो Fraction हमारा सबसे छोटा है वही हमारा स्मॉलेस्ट Fraction होगा और जो Fraction हमारा सबसे बड़ा है वही हमारा लार्जेस्ट Fraction होगा। जैसे इस Fraction में अगर हम बात करें तो थ्री बाय फोर, आपने देखा थ्री बाय फोर Fraction है जो इससे छोटा है, इससे और इससे, मतलब कि हमारा थ्री बाय फोर इन तीनों से छोटा है, तो ये हमारा कहलाएगा स्मॉलेस्ट Fraction या फिर इसे लीस्ट Fraction भी कह सकते हैं हम। और अगर हम बात करें लार्जेस्ट Fraction, लार्जेस्ट Fraction की बात करें तो इन चारों में से हमारा कौन सा Fraction सबसे बड़ा है ये हमें पता करना है। तो अब आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि थर्टीन बाय फोर्टीन इससे, इससे और इससे, इन तीनों Fraction से हमारा ये बड़ा Fraction है, तो ये हमारा कौन सा होगा, लार्जेस्ट Fraction. आपने देखा कि हमें इस क्वेश्चन में एक हमने बहुत अच्छे से चीज समझी है, वो क्या है कि अगर सारे फ्रैक्शंस में डिफरेंस सेम हो, मतलब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में डिफरेंस वन, यहाँ पर भी डिफरेंस वन, थर्टीन और फोर्टीन में भी वन और थ्री और फोर में भी वन, अगर सारे फ्रैक्शंस में डिफरेंस सेम हो तो जो Fraction हमारा सबसे छोटा Fraction होगा वो हमारा लीस्ट Fraction कहलाएगा और जो Fraction सबसे बड़ा होगा वो लार्जेस्ट Fraction. अब देखिए, इसी टाइप का मैं आपके सामने एक और क्वेश्चन लेता हूं। तो आप देखिए थ्री बाय फोर क्वेश्चन में पूछा था ना, which of the following is least fraction, तो लीस्ट Fraction हमारा कौन सा है, थ्री बाय फोर। अब देखिए इसी टाइप का मैं एक और क्वेश्चन आपके सामने लूंगा जो कि और आपको कुछ एक्सप्लेन करेगा। देखिए ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन, उसी टाइप का है, बस इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है, वो आपको देखना है कि हमारा इस क्वेश्चन में क्या डिफरेंट है। अब देखिए अगर आपको कुछ बड़े फ्रैक्शंस या फिर आप कह सकते हो कि बड़ी वैल्यूज दिख जाती है अगर Fraction में, तो student, most of the student क्या करते हैं कि ऐसे क्वेश्चंस को स्किप कर देते हैं। ये हमारा सेकंड क्वेश्चन था, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट ऐसे क्वेश्चंस को स्किप कर देते हैं। ऐसे क्वेश्चन को हमें छोड़ना नहीं है, बट थोड़ा सा बोल्डली इसे फेस करना है। ध्यान से देखिए, पिछले क्वेश्चन में बताया था वो सेम कंसेप्ट यहाँ पर यूज होने वाला है। देखिए ध्यान से देखिए, थर्टीन और सिक्सटीन, इसमें डिफरेंस कितना है थ्री, ट्वेंटी टू और ट्वेंटी फाइव में भी थ्री, यहाँ पर भी थ्री और यहाँ पर भी थ्री। ये मैंने पिछले क्वेश्चन में भी आपको एक बात बताई थी कि हमारे कितने भी बड़े नंबर्स दे, दे रखे हो या कितने भी छोटे नंबर्स हो, अगर सारे फ्रैक्शंस के बीच में अगर आपको सेम डिफरेंस दिखता है, जैसे थ्री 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 थ्री, सारे फ्रैक्शंस में अगर डिफरेंस सेम है तो आपको क्या करना है, चाहे आपको लीस्ट Fraction निकालना हो या लार्जेस्ट Fraction निकालना हो। जैसे कि इस क्वेश्चन में हमें लार्जेस्ट Fraction फाइंड आउट करना है, तो आपको सिंपली क्या करना है कि यहां पर आप ये देखेंगे कि इन चारों में से हमारा लार्जेस्ट Fraction कौन सा है। तो यहां पर देखिए आप 41 बाय फोर्टी फोर, ये हमारा इससे भी बड़ा है, इससे और इससे, इन तीनों से ये वाला Fraction जो है हमारा बड़ा है। तो फ्रेंड्स 41 बाय फोर्टी फोर ये हमारा लार्जेस्ट Fraction होगा, जो कि ऑप्शन डी में दे रखा है। ओके, अब देखिए अब हम आपके सामने कुछ और क्वेश्चंस लेंगे जिससे आपके और डाउट्स क्लियर होंगे, जो कि हमारे Previous Year में क्वेश्चंस आ चुके हैं। ये देखिए अब हमारा रहा थर्ड क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में हमको देखना है कि कैसे सॉल्व करना है। देखिए पिछले क्वेश्चंस में क्या था कि हमारा न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में डिफरेंस चारों में सेम आ रहा था, बट यहाँ पर डिफरेंस है फाइव, यहाँ पर है फोर, यहाँ पर है वन और यहाँ पर भी वन है। तो अब देखिए यहाँ पर हमारा डिफरेंस सेम नहीं है, तो इस टाइप के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है चलिए हम देखते हैं। देखिए सपोज हमें कोई दो Fraction दे रखे हो, seven by eight and three by seven, हमें ये Fraction दे रखे हैं और इनमें से हमारा कौन सा Fraction बड़ा है ये हमें फाइंड आउट करना है। अब देखिए यहाँ पर डिफरेंस है कितना वन और यहाँ पर डिफरेंस है फोर, डिफरेंस तो सेम नहीं है तो हम डायरेक्ट नहीं इसको कंपेयर कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना है, देखिए हम क्या करेंगे, इस सेवन को इससे मल्टीप्लाई करेंगे और इस थ्री को इससे मल्टीप्लाई करेंगे। जिसका न्यूमरेटर से हम अगले के डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई कर रहे हैं, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन।
इसके न्यूमरेटर को इसके डिनोमिनेटर से, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन एंड थ्री एट जा ट्वेंटी फोर। ओके, इसके न्यूमरेटर को इससे मल्टीप्लाई किया और इसके न्यूमरेटर को इससे। जब हमने सेवन को सेवन से किया फोर्टी नाइन, थ्री को एट से किया ट्वेंटी फोर। अब देखिए आप इन दोनों में से हमारा कौन सा नंबर बड़ा है, तो फ्रेंड्स फोर्टी नाइन हमारा बड़ा है, मतलब कि हमारा जो सेवन बाई एट जो Fraction है ये Fraction हमारा थ्री बाई सेवन Fraction से बड़ा है। चलिए मैं फिर से रिपीट करता हूं, अगर आपको इस तरीके से दो Fraction दे रखे हो, देखिए मैं फिर से बताता हूं, देखिए सेवन बाई एट एंड यहां पर दे रखा था थ्री बाई सेवन, ये हमारे फ्रैक्शंस दे रखे थे। अब आपको इसमें क्या करना था कि इसको इससे मल्टीप्लाई करना था और इस नंबर को इससे, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर। अब आपको कंपेयर करना है कि इन दोनों में से हमारा कौन सा नंबर बड़ा है, सेवेंटी नाइन। तो फ्रेंड्स इस it means seven nine जो है, सेवन फोर्टी नाइन जो है हमें सेवन बाई एट Fraction से मिला है, तो ये नंबर से हमारा ये Fraction बड़ा होगा और ये वाला Fraction छोटा होगा। अब सेम लॉजिक हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे कि हमें कैसे निकालना है इन चारों में से हमारा कौन सा Fraction बड़ा है। तो देखिए करते हैं इसको, <clears throat> देखना टू इलेवन ज़ा ट्वेंटी टू, चलिए मैं यहां पर लिख देता हूं, टू इलेवन ज़ा ट्वेंटी टू और सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन। हमें इसमें निकालना था लार्जेस्ट। तो अब देखिए ट्वेंटी टू और फोर्टी नाइन में से हमारा कौन सा नंबर बड़ा है, फोर्टी नाइन, मतलब हमें इन दोनों में से जो बड़ा Fraction मिला वो मिला सेवन बाई इलेवन। फोर्टी नाइन और ट्वेंटी टू में से फोर्टी नाइन बड़ा है जो कि हमारा इस Fraction का है, तो हमने इसे ले लिया। अब सेम इसी तरीके से हम इन दोनों फ्रैक्शंस को भी सॉल्व करेंगे। तो देखिए ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू एंड इलेवन सेवन जा सेवेंटी सेवन। अब आपको पता चल रहा होगा सेवेंटी टू बड़ा होगा या सेवेंटी सेवन, तो आप क्लियरली यहाँ पर देख सकते हैं कि सेवेंटी सेवन और सेवेंटी टू में ये नंबर बड़ा है, मतलब कि हमारा ये Fraction बड़ा है। तो देखिए इन दोनों में से हमें ये Fraction बड़ा मिला और इन दोनों में से ये Fraction हमें बड़ा मिला। अब, अब आपके पास एक सामने फाइनल, अब इनमें से पता करना है कि हमारा कौन सा Fraction बड़ा होगा और वही हमारा आंसर होगा। तो चलिए देखते हैं, सेवन ट्वेल्व जा एट्टी फोर एंड इलेवन इलेवन जा वन ट्वेंटी वन। ओके, सेवन ट्वेल्व जा एट्टी फोर, इलेवन इलेवन जा वन ट्वेंटी वन। अब आप क्लियरली देख सकते हैं कि वन ट्वेंटी वन एट्टी फोर से बड़ा है, तो ये वाला Fraction जो है हमारा सबसे बड़ा कहलाएगा। इन दोनों में से ये Fraction बड़ा था, इन दोनों में से ये वाला Fraction बड़ा था। अब फाइनली हमने जब इन दोनों को कंपेयर किया तो हमें कौन सा बड़ा Fraction मिला, ये वाला। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं इलेवन बाई ट्वेल्व जो कि हमारा ऑप्शन डी में दे रखा है, ये हमारा इन चारों में से लार्जेस्ट Fraction है। चलिए हम आपके सामने एक और क्वेश्चन लेते हैं जिससे कि आपको और क्लियर हो जाएगा कि इन क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है। अब देखिए इस क्वेश्चंस में हमें बड़े नंबर्स दे रखे हैं तो इनको कैसे कम टाइम में सॉल्व करना है, चलिए देखते हैं। देखिए अब आप यहां पर देख रहे होंगे क्लियरली कि अगर हम इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो हमें थोड़ा सा प्रॉब्लम होगी क्वेश्चन को सॉल्व करने में। अगर हम इन दोनों का सेट ले लें तो देखिए सेवन का टू टाइम्स है फोर्टीन और इलेवन का फोर टाइम्स है फोर्टी फोर, तो यहाँ पर हमको कैलकुलेट करने में बड़ा आसान हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं इनको कैसे सॉल्व करना है। अगर हम इसको टू से मल्टीप्लाई करते हैं और इसको भी टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तभी तो फोर्टीन बनेगा। इस सेवन को फोर्टीन बनाने के लिए हमने क्या किया, टू से मल्टीप्लाई किया। जब टू से डिनोमिनेटर में किया तो टू से न्यूमरेटर में भी करना पड़ेगा। तो हमको फाइनली क्या मिला, यहाँ पर मिलेगा सिक्स बाय फोर्टीन और नाइन बाय फोर्टीन। हमने फर्स्ट टाइम में ये दोनों लिए ना, तो यहाँ पर मिला सिक्स बाय फोर्टीन, यहाँ पर नाइन बाय फोर्टीन। जब हमारे डिनोमिनेटर सेम हो तो जो न्यूमरेटर छोटा होता है वो हमारा लीस्ट Fraction कहलाता है और जिसका न्यूमरेटर बड़ा होता है वो हमारा लार्जेस्ट Fraction कहलाता है। तो हमें इस क्वेश्चन में निकालना था लार्जेस्ट Fraction. तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर हमारी दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है कि यहाँ पर 14 और 14 दोनों के डिनोमिनेटर सेम है, तो जिसका न्यूमरेटर बड़ा होगा वही हमारा लार्जेस्ट Fraction कहलाएगा। अब हमने इन दोनों में तो पता कर लिया कि हमारा लार्जेस्ट नाइन बाय फोर्टीन है, मतलब ये वाला है, इन दोनों में से ये बड़ा है। अब, अब हमें पता करना है कि इसमें और इसमें इन दोनों में से कौन सा बड़ा है। तो यहाँ पर देखिए इसे, इस वाले Fraction को 44 बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, 4 से मल्टीप्लाई डिनोमिनेटर में एंड न्यूमरेटर में। देखिए इलेवन फोर ज़ा फोर्टी फोर एंड फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, और ये वाला Fraction दे रखा है twenty three by forty four. Okay, twenty three by forty four. तो अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दोनों में डिनोमिनेटर सेम है, तो जिसका न्यूमरेटर बड़ा होगा वही हमारा बड़ा Fraction कहलाएगा। तो इन दोनों में से हमें बड़ा Fraction मिला था नाइन बाय फोर्टीन एंड इन दोनों में से हमें बड़ा Fraction मिला twenty three by forty four. अब हमें इन दोनों में से पता करना है कि हमारा बड़ा Fraction कौन सा है। तो फ्रेंड्स अब आपके पास दो तरीके हैं इसे सॉल्व करने के। देखिए अगर हम इस 14 को 3 से मल्टीप्लाई करें तो नियर अबाउट ये इसके करीब पहुंच जाएगा, है ना, 42 हो जाएगा, जो कि 44 के काफ़ी करीब है। और दूसरा मेथड है आपके पास, या तो आप इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लीजिए या इन दोनों को। तो मल्टीप्लाई करना थोड़ा सा मुश्किल होगा, तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं। देखिए इसको थ्री से मल्टीप्लाई किया, यहाँ पर देखिए अगर हम न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर में दोनों में थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं तो नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन एंड फोर्टीन थ्री ज़ा फोर्टी टू, और यहाँ पर दे रखा है ट्वेंटी थ्री बाई फोर्टी फोर। अब आपको यहाँ पर देखना है कि इन दोनों में से हमारा कौन सा Fraction बड़ा है कौन सा छोटा है। तो आपको क्या करना होगा, देखिए डिनोमिनेटर नियर अबाउट दोनों सेम है। अब आप यहाँ पर क्लियरली अपने आप से ही पता कर पाएंगे। देखिए 27 पार्ट्स को 42 में डिवाइड करना है और यहाँ पर 23 पार्ट्स को 44 में डिवाइड करना है। तो कहीं ना कहीं अगर आप 27 को 42 पार्ट्स में डिवाइड करेंगे तो ये कुछ बड़ी वैल्यू आएगी और 23 को 44 पार्ट्स में करेंगे तो कुछ छोटी वैल्यू आएगी। तो ये हमारा लीस्ट Fraction कहलाएगा और ये हमारा कौन सा होगा, लार्जेस्ट। ये इन दोनों में लीस्ट है और ये लार्जेस्ट है। ओके, इस तरीके से हमें इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। तो फ्रेंड्स आज का सेशन अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank You friends, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।